व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल है? मेरा नाम है रज़ा खान, आप देख रहे हैं Tech Box. ये है Realme 10 Pro Plus और आप लोगों की डिमांड पे ये video बनने जा रहा है, क्योंकि दोस्तों ये जो वॉलपेपर देखे कल के video में हमने बता दिया ऑलरेडी। अभी दोस्तों एक वीडियो शॉर्ट वीडियो डाला है जिसमें हम VONR के बारे में बताएं कि VONR आपके फ़ोन में है या नहीं और कैसे चेक करना, वो चीज़ आप देख लीजिए। लेकिन आज के video में हम बात करने वाले हैं दोस्तों Realme 10 Pro Plus के developer option के बारे में, क्योंकि developer option में है तो बहुत सारी चीज़, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ है जो काम का है और आपको बहुत ही ज़्यादा काम आ सकता है। तो चलिए video शुरू करते हैं। वैसे पहली बार आया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो VONR में जाने के लिए सेटिंग में जाना है, अबाउट फ़ोन में जाना है और यहाँ पर दोस्तों आपको जाना है वर्जन में। वर्जन में जाने के बाद बिल्ड नंबर जो दिख रहा है इसमें आपको टैप करना है। देखिए यहाँ पर developer option ऑन हो गया। developer option ऑन हो गया, उसके बाद आपको क्या करना है, बैक जाना है। बैक जाने के बाद दोस्तों आपको जाना है यहाँ पर एडिशनल सेटिंग में, नीचे आएंगे यहाँ पर developer option मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर शुरू होता है दोस्तों developer option का खेला। तो यहाँ पर चीज़ तो बहुत सारी दी गई है, लेकिन आपका जो काम का है वो चीज़ मैं आपको बताऊंगा video में। तो सबसे पहले आपको developer option में कहीं पर कुछ छेड़ना नहीं है, यहाँ पर आना है, रनिंग सर्विसेज दिखेगा। यहाँ पर आने के बाद आपको ये चीज़ दिख जाएगा कि आपका कौन सा ऐप कितना जगह ले रहा आपके फ़ोन में। जैसे सिस्टम ले रहा है 1.9 GB RAM, मतलब 6 GB का रैम है, तो कौन कौन कितना ले रहा है। तो सिस्टम जो है 1.9 GB मतलब 2 GB जो है सिस्टम ले ले रहा है, ऐप ले ले रहा है 1.5 GB जो ऐप जो बैकग्राउंड में चल रहा है, और फ्री स्पेस जो है 2.4 GB है। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सा कितना ले रहा है। तो स्मार्ट साइड बार जो है इकतालीस MB का जगह लिया हुआ है, मेटा सर्विस तेरह MB का जगह लिया हुआ है, कैमरा बयालीस MB का, सेटिंग 618 MB का, अभी जो सेटिंग आप खोले हुए हैं 618। फेसबुक यहाँ पर देख सकते हैं बैकग्राउंड में अगर चल रहा है तो 346 MB, WhatsApp इक्यावन, और इस तरह से और भी है ऐप जो आप देख सकते हैं। लेकिन कुछ ऐप ऐसे हैं जैसे स्नैपट्यूब का ज़रूरत नहीं है, लेकिन यहाँ पर बैकग्राउंड में जगह लिया हुआ है, तो इसको यहाँ पर से आके स्टॉप कर सकते हैं। स्टॉप करेंगे तो ये हट जाएगा, ठीक है, आपका रैम बढ़ जाएगा। उसी तरह से बहुत सारे हैं जैसे Realme link app, इसको भी हम स्टॉप कर देंगे तो यहाँ पर से आके आप स्टॉप भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने रैम को क्लियर कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। तो ये एक हो गया रनिंग सर्विसेज। दूसरा है ग्राफिक ड्राइवर प्रीफरेंस, उसके लिए हमें नीचे आना होगा और यहाँ पर आपको ग्राफिक ड्राइवर प्रीफरेंस मिलेगा। चलिए देखते हैं कहाँ गया, थोड़ा गायब हो गया। हाँ, यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन है ग्राफिक ड्राइवर प्रेफरेंस। इसमें क्या होगा कि अगर आपका कोई गेम है तो उसको आप यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर आपका कोई गेम है, बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया है मेरे फ़ोन में, तो इसको आप डिफ़ॉल्ट में रहेगा, ये आपको सिस्टम ग्राफिक ड्राइवर प्रेफरेंस में आपको कर देना है, या ग्राफिक ड्राइवर प्रेफरेंस ड्राइवर में आपको कर देना है। यहाँ पर करने के बाद आपका जो ग्राफिक है वो आपके गेम को ऑप्टिमाइज करेगा और उसके बाद आपको गेम प्ले जो दिखेगा वो एक नेक्स्ट लेवल का दिखेगा। तो जो भी बड़ा ऐप है उसको आप इस तरह से सेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए पिक्सल वॉलपेपर हम चाहेंगे तो ग्राफिक ड्राइवर में हम कर सकते हैं। तो ये वाला सेटिंग को आप कर लीजिए, आपका फ़ोन स्मूथली चलने लगेगा। चलिए बात करते हैं अब वी ओ एन आर की। तो वी ओ एन आर जैसे मैंने बताया, नीचे आएंगे तो देखिए फाइव जी यहाँ पर लिखा है, फाइव जी नेटवर्क मोड यहाँ पर लिखा हुआ है कि कौन सा नेटवर्क ऑटो में ही रहने दीजिए। लेकिन यहाँ पर वी ओ एन आर कॉल ये जो है दोस्तों इनेबल और डिसेबल का ऑप्शन आपको देगा। अगर ये दे रहा है तो समझ लीजिए कि आपके फ़ोन और आपका जो प्रोसेसर है वो वी ओ एन आर को सपोर्ट करता है और ये जो फ़ोन है Realme 10 Pro Plus ये वी ओ एन आर को सपोर्ट करता है। वैसे अभी वी ओ एन आर तो आया नहीं है, लेकिन आने वाले टाइम में वी ओ एन आर हमें मिलेगा। जैसे वोल्टी मिल रहा है उसी तरह से वी ओ एन आर मिलेगा। इसको अगर ऑन कर देंगे तो आपका जो वॉइस है काफ़ी ज़बरदस्त क्लियर जाएगा, एच डी में जाएगा। जैसे ए, आपका वोल्टी में जाता था उसी तरह से इसमें ही जाएगा। तो ये वाला को ऑन कर दीजिए, आपके लिए बेस्ट रहेगा। उसके बाद यहाँ पर आता है ब्लूटूथ ऑडियो सैंपल रेट। तो हम ब्लूटूथ ऑडियो में जाएंगे, यहाँ पर देखिए देखिए यहाँ पर आएंगे ब्लूटूथ ऑडियो कोड। इसमें जब आएंगे तो आपका जो हेडफोन है वो एलडेक सपोर्ट करता है, L H D C support करता है, या ए सी या एस बी सी या ए एस सी सपोर्ट करता है। जिसमें भी करता है उसमें आप करके अगर आप म्यूज़िक सुनेंगे तो आपको नेक्स्ट लेवल का एक फील और एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। तो ये हार्डवेयर लेवल पे काम होता है और यहाँ पर हम सॉफ्टवेयर के जरिए इसको इनेबल कर सकते हैं। तो ये वाला ऑन कर लीजिए। आपका जो भी आप टी डब्ल्यू एस या नेक बैंड या हेडफोन यूज़ करते हैं उसमें देखिए कि वो कौन सा कोड को सपोर्ट करता है, उस हिसाब से यहाँ पर कर दीजिए। दोनों मर्ज करेगा और आपको ज़बरदस्त एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। क्योंकि बहुत लोग बोलते हैं यार हेडफोन मेरा सही नहीं चल रहा है, तो इस तरह से कोड को आप सेटिंग कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट में आता है आपके फ़ोन को स्मूथली चलाना है। जैसे देख लीजिए मेरा कितना स्मूथ चलता है। अगर हम गैलरी भी खोलेंगे तो यहाँ पर एक बार में दोस्तों ओपन हो जाता है। देख लीजिए बहुत ही स्मूथली तरीके से। और यहाँ पर सिर्फ ओपन ही नहीं होता, इस तरह से ओपन भी दोस्तों यहाँ पर हो जाता है। देख लीजिए इस तरह से खुल भी जाता है और जैसा चाहे हम वैसा कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको एनिमेशन स्केल में जाना है। एनिमेशन स्केल कहाँ मिलेगा, यहाँ मिलेगा। देखिए विंडो एनिमेशन स्केल ये वन में रहेगा, वन एक्स में रहेगा, इसको पॉइंट फाइव में कर देना। उसी तरीके से इसको भी पॉइंट फाइव में करना है और इसको भी पॉइंट फाइव में करना। उसके बाद आपका एनिमेशन और आपका फ़ोन जो है एकदम मस्त मक्खन के जैसा चलेगा। तो ये सेटिंग आप कर लीजिए। और लास्ट सेटिंग जो है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। चलिए यहाँ पर हम जाते हैं, बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट कहाँ पर गया, तो देखिए बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट ये जो है स्टैंडर्ड में रहेगा, मतलब आपका रैम जो है कितना को झेल रहा है वैसे ही आप सेट कर सकते हैं। अगर आप मतलब आपका फ़ोन लैग कर रहा है, स्टटर कर रहा है या कोई प्रॉब्लम हो रहा है या गेम खेलते ज़्यादा है तो आप वन में कर दीजिए, एक ही बैकग्राउंड में प्रोसेस करेगा, मतलब जो रीसेट। मान लीजिए यहाँ पर बहुत सारे ऐप दी गई है जिसको हम ओपन करना चाहते हैं, ठीक है। तो अब होता क्या है कि यहाँ पर जो है ये रैम में रहता है, तो रैम में तो स्टैंडर्ड में है मेरा, तो बहुत सारे ऐप यहाँ पर लिया हुआ है, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो उसी तरीके से दोस्तों वही चीज़ यहाँ पर डिनोट कर रहा है कि आपको एक ऐप रखना है, दो ऐप रखना है, तीन ऐप, चार ऐप या स्टैंडर्ड, आपका जितना भी रख सकते हैं। तो आप तीन में रखिए, चार में रखिए या फिर एक में रखिए, जो भी रखिए, हम स्टैंडर्ड में रखें क्योंकि हमको उतना ज़रूरत नहीं पड़ता। तो यही दोस्तों कुछ सेटिंग हुई जो आपके काम का है, इसलिए मैंने आपको बताया। इस तरह से आप करिए, आपका फ़ोन मस्त मक्खन के जैसा चलेगा, किसी तरह का दिक्कत परेशानी नहीं होगा और आपका फ़ोन स्मूथली चलेगा। तो इस तरह का दोस्तों वीडियो के लिए वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और इस तरह का अमेजिंग कंटेंट हम लाते रहते हैं। और दोस्तों हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेंगे तो यहाँ पर बहुत सारी एपीके वगैरह देख लीजिए, हम देते रहते हैं, तो जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको बेस्ट एक्सपीरियंस आपके फ़ोन के लिए मिल सके। और कल वाला वीडियो देख लीजिए कैसे मैंने इसको इनेबल किया है, ये वाला जो आप वॉलपेपर देख रहे हैं किस तरह से इनेबल किया है देख लीजिए, काफ़ी ज़बरदस्त लगता है। ऐसे खोलेंगे तो इस तरह से एनिमेट करता है, जो दोस्तों वन प्लस का है, तो हमने कैसे किया है जाके देख लीजिए। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, और कोई भी सवाल है कमेंट में पूछिए। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।